Jammu Kashmir में पिछले कुछ दिनों से प्रवासी मजदूरों और बाहरी लोगों पर आतंकी हमले बढ़ गए हैं। आतंकी लगातार टारगेट किलिंग कर रहे हैं। इससे लोगों में दहशत का माहौल है और प्रवासी मजदूर डरे हुए हैं। लिहाजा प्रवासी मजदूर Jammu Kashmir से पलायन के लिए मजबूर हो रहे हैं। कश्मीरियों को चुन चुनकर निशाना बनाए जाने की इन बढ़ती घटनाओं के बीच वहां रह रहे प्रवासी श्रमिकों का पलायन तेज हो गया है। रविवार शाम को वनपोह में बिहार के दो श्रमिकों की हत्या के बाद घाटी छोड़ने वाले प्रवासी मजदूरों की संख्या तेजी से बढ़ी है और सोमवार को जब कश्मीर से गाड़ियों का जम्मू पहुंचने का सिलसिला शुरू हुआ तो उसमें प्रवासी श्रमिक ही सबसे ज्यादा थे। श्रीनगर से जम्मू छत्तीसगढ़ के एक निवासी जो एक भट्टे पर काम करता था, उसने बताया कि रात को जब दो बिहारी युवकों के मारे जाने की सूचना मिली तो उसी समय कश्मीर छोड़ने की तैयारी शुरू कर दी गई। हालांकि भट्टा मालिक ने उन्हें वहां सुरक्षित रखने का आश्वासन दिया, लेकिन परिवार की सुरक्षा को देखते हुए उसने घाटी को छोड़ना ही बेहतर समझा। प्रवासी ने आगे बताया कि उसके साथ काम कर रहे चार अन्य परिवार भी जम्मू पहुंच गए हैं और अब या तो यहां कहीं काम तलाशेंगे या फिर अपने गांव लौट जाएंगे। वहीं छत्तीसगढ़ से ही एक अन्य श्रमिक ने कहा कि पिछले पाँच सालों से कश्मीर में काम कर रहा था। हालात पहले भी वहां खराब होते थे, लेकिन उन्हें कभी इतना डर नहीं लगा, लेकिन अब वहां रहना उनके लिए सुरक्षित नहीं है। आपको बता दें कि कश्मीर में पाँच अक्टूबर के बाद से पाँच प्रवासियों की हत्या हो चुकी है, जिसमें बिहार के चार मजदूर रेहड़ी वाले हैं और उत्तर प्रदेश के एक मुस्लिम कारपेंटर भी शामिल है। इससे पहले एक स्थानीय सिख और हिंदू शिक्षक की हत्या कर दी गई थी। मशहूर दवा कारोबारी कश्मीरी पंडित मक्खन लाल बिंदु को भी आतंकियों ने मार दिया था। लगातार हो रहे टारगेट किलिंग से वहां बाहरी लोगों और प्रवासी मजदूरों में डर का माहौल है। ऐसे में भारी संख्या में Jammu Kashmir में काम कर रहे प्रवासी मजदूरों के राज्य से पलायन की खबरें आ रही हैं। कश्मीर के इस मुद्दे पर राजनीति भी गर्मा गई है और पार्टियों का एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी लगातार जारी है। लेकिन लोगों को राजनीति नहीं बल्कि समाधान की आवश्यकता है। ये बात अब कितनी जल्दी शीर्ष पर बैठे नेताओं को समझ आएगी, इसका निरंतर इंतजार है।